Hey guys welcome to my YouTube channel Medical and Nurses Hub मेरा नाम है कीर्ति। तो गाइस न्यू वैकेंसी निकली है सीएचओ की पोस्ट के लिए। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो वो लोग फॉर्म फिलअप ज़रूर करें क्योंकि बहुत ज़्यादा वैकेंसी है। तो यहाँ पर आपको गवर्नमेंट ऑफ Maharashtra की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें गूगल में जाके आपको डायरेक्टली टाइप करना होगा Government of Maharashtra Public Health Department. जैसे ही आप वेबसाइट ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको ये ऑफिशियल होम पेज ओपन मिलेगा। तो जो लोग इसको इंग्लिश में इस नोटिफिकेशन को देखना चाहते हैं, यहाँ पे जाके सिलेक्ट करके जहाँ मराठी लिखा है वहाँ पे आप इंग्लिश को है जो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इंग्लिश नोटिफिकेशन सिलेक्ट किया हुआ है। तो जैसे ही आप इस होम पेज पे देखेंगे तो आपको स्क्रीन को नीचे की तरफ स्क्रॉल करना होगा। तो यहाँ पे आप जब इस स्क्रीन को नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे देखिए कैरियर्स लिखा हुआ है। जैसे ही हम इसको क्लिक करेंगे तो ये नोटिफिकेशन है जो ओपन हो जाएगा। ये आया है 11 जुलाई 2020 को। तो इस नोटिफिकेशन को देखने के लिए हम जो एडवर्टाइजमेंट है इसको ओपन करके देखेंगे। तो ये एडवर्टाइजमेंट है जो यहाँ पे ओपन हो रहा है। ये देखिए यहाँ पर जो पोस्ट निकली है बहुत ज़्यादा वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पर। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो वो लोग इसके लिए अप्लाई ज़रूर करें। तो यहाँ पर एनएचएम Maharashtra के थ्रू आपके एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किए जाएंगे। तो जो फॉर्म इनवाइट किए जाना है तो इसमें आपके लिए छः से आठ महीने की है जो ट्रेनिंग रहने वाली है certificate programme in community health के लिए। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे उसके बाद आपकी छः से आठ महीने की जो ट्रेनिंग होती है CHO की, उसके बाद आपकी पोस्टिंग है जो sub centre and health and wellness centre पर की जाएगी as a community health officer on contract basis. Contract base पे आपकी है जो पोस्टिंग की जाएगी। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी देखते हैं हम। तो एलिजिबिलिटी है इसके लिए मीन्स क्या एजुकेशनल क्राइटेरिया चाहिए है। तो इसमें B A M S, B U M S और बी एस सी नर्सिंग वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिनका Maharashtra नर्सिंग काउंसिल से रजिस्ट्रेशन हो। और यहाँ पे पोस्टिंग कहाँ की जाएगी तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट दिए हुए हैं Maharashtra के, थाने, रायगढ़, पालघर, पुणे, सोलापुर, सतारा, सांगली, सिंधुदुर्ग, रत्नागिरी, नासिक, धुले, जलगांव, अहमदनगर, नंदुरबार, औरंगाबाद, जालना। तो यहाँ पे ऐसे मिला के टोटल 27 डिस्ट्रिक्ट के सब सेंटर है, वहाँ पे आपकी पोस्टिंग की जाएगी। जब आपका छः से आठ महीने का जो ट्रेनिंग टाइम रहेगा इसमें आपको दस हज़ार पर मंथ स्टाइफंड दिया जाएगा। और उसके बाद आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होगी तो एज अ CHO जब आप अपॉइंट किए जाएंगे तो पच्चीस हज़ार पर मंथ सैलरी होगी और साथ ही साथ पंद्रह हज़ार आपको इंसेंटिव पे किया जाएगा।
एप्लीकेशन फॉर्म की जो प्रोसेस है आपके एप्लीकेशन फॉर्म आपके लिए ऑफलाइन मोड के थ्रू भेजना है, डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है आपको deputy director of health services के नाम पर, और ये आपके 18 जुलाई 2020 को बाय पोस्ट या फिर बाय हैंड के थ्रू जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आप अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे दिया हुआ है, तो उसके लिए आपको डिमांड ड्राफ्ट बनवा के 18 जुलाई 2020 को शाम के छः बज के पंद्रह मिनट के पहले आपको फॉर्म है जो बाई हैंड या फिर बाय कोरियर है जो पहुँच जाने चाहिए। तो जो भी लोग जो थाना जो थाने हैं वहाँ के लिए नासिक, पुणे, कोल्हापुर, औरंगाबाद, लातूर, अकोला और नागपुर, तो यहाँ पर इन डिस्ट्रिक्ट के हैं जो सब सेंटर दिए हुए हैं, इनके लिए आपको अपना है जो फॉर्म फिलअप करके भेजना होगा। तो आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए है, तो आपको एक इनक्लोज्ड एप्लीकेशन फॉर्म इसी में फॉर्मेट दिया हुआ है, उसमें आपकी सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटोकॉपी और टू पासपोर्ट साइज है जो कलर फोटो फोटो है जो भेजनी होंगी। सिलेक्शन प्रोसेस आपका होगा एज अ CHO के लिए, तो यहाँ पे आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा जो बहुत ही जल्दी आपके लिए जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसकी Maharashtra की एनएचएम के थ्रू आपका एग्ज़ाम करवाया जाएगा। शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट होंगे, जो एडमिट कार्ड होंगे वो सभी आपको भेज दिए जाएंगे। एंट्रेंस एग्ज़ाम की डेट अभी नहीं दी हुई है इन्होंने, बट इन्होंने कहा है कि फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन है जो दो नंबर का होगा, मतलब पचास क्वेश्चन होंगे, जिसमें आपका सिलेबस भी इन्होंने बताया हुआ है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू जो basic concept of public health, basic child health, adolescent health, maternal health, family planning, communicable disease, nutrition and skill based question से आप एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। जो एंट्रेंस एग्जाम होगा उसका रिजल्ट भी आपको जब एग्जाम होगा उसके बाद बता दिया जाएगा। यहाँ पर अलॉटमेंट भी जब आप छः से आठ महीने की ट्रेनिंग कंप्लीट करेंगे उसके बाद होगा। और जो प्रोग्राम स्टडी सेंटर होगा वो आपको एक बार मिलने के बाद चेंज नहीं किया जाएगा। तो और ज़्यादा आपके लिए जानकारी चाहिए हो तो आप लोग है जो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है N R H M Maharashtra government dot in पर जाके या फिर आरोग्य Maharashtra डॉट कॉम पर भी जाके आप इसको चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो डिमांड ड्राफ्ट बनवाना होगा, एप्लीकेशन फ़ीस लगनी होगी, वो होगी आपके लिए three fifty rupees, three fifty rupees होगी अदर कैटेगरी के, सॉरी एप्लीकेशन फॉर्म फीस होगी थ्री फिफ्टी, और जो अदर कैटेगरी के लोग हैं उनको फाइव हंड्रेड रुपीज़ है जो ओपन कैटेगरीज के लोगों के लिए फ़ीस लगने वाली है। ये रहा यहाँ पर फॉर्म का फॉर्मेट, आपके लिए ये फॉर्म फिलअप करके है जो भेजना होगा। जिस भी डिस्ट्रिक्ट के लिए आप लोग भेजें वो पता आप यहाँ पर ज़रूर लिखें। और यहाँ पर जो भी लोग फॉर्म फिलअप करके भेजते हैं और यदि आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए हो तो यहाँ पर ये देखिए मोबाइल नंबर दिए हुए हैं, इस पर आप लोग कांटेक्ट करके पता कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा वैकेंसी निकाली गई हैं, अलग अलग जगह के लिए अलग अलग वैकेंसी हैं। I think seven thousand के ऊपर वैकेंसी हैं। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो वो ज़रूर करें। तो guys thank you for watching us, bye bye.